प्रक्रती जल्दबाजी नहीं करती, फिर भी सारी चीजे पूरी हो जाती हैं। जो तुम्हारे पास है उससे संतुष्ट रहो, चीजें जैसी हैं उसमें आनंदित रहो। जब तुम इस बात का एहसास कर लेते हो कि किसी भी चीज की कमी नहीं है, पूरी दुनिया तुम्हारी हो जाती है। एक चलती हुई चीटी, एक उंग रहे बैल से अधिक काम करती है। वह मन जो स्थिर है, उसके सामने संपून ब्रह्मांड समर्पित हो जाता है। जिनके पास ज्ञान है, वो भविश्यवानी नहीं करते हैं, उनके पास ज्ञान नहीं है। जब तुम उससे संतुष्ट हो जाते हो जो तुम हो और खुद की न किसी से तुलना करते हो न प्रतिस परधा, तब सब लोग तुम्हारा समान करते हैं। दुनिया की सबसे कोमल चीज, दुनिया की सबसे कठोर चीज को जीत लेती है। दूसरों पर काबू करना ताकत है, परन्तु खुद पर काबू करना असली ताकत है। एक महान देश को ऐसे शासित करो, जैसे की छोटी मचली पकाई जाती है, ज्यादा मत पका दो। हिंसा, यहां तक की अच्छी नियत से भी की गई हिंसा, खुद पर पलटवार करती है। कोई बहते हुए पानी में अपनी परचाई नहीं देख सकता, केवल वो जो आंतरेक शांति अनुभव करते हैं, इसे दूसरों को दे सकते हैं। बीज में चीजों को देख लेना यही प्रतिभा है। वो जो अपनी ही बात पर बहुत जोर देता है, उसे कम ही लोगों का समर्थन मिल पाता है। हजारों मिल की यात्रा बस एक कदम के साथ शुरू होती है। एक अच्छे यात्री की कोई तय योजना नहीं होती और वो वहाँ पहुंचने पर आमादा भी नहीं होता। मौन महान शक्ती का स्रोत है। आत्मा का संगीत ब्रह्मान्द द्वारा सुना जा सकता है। दूसरों को जानना ज्यान है। स्वयम को जानना आत्मज्यान। जीवन और मृत्यू एक ही धागा है। अलग-अलग ओर से देखी गई एक ही रिखा है। जब मैं उसे जाने देता हूँ जो मैं हूँ, तब मैं वो बन जाता हूँ जो मैं हो सकता हूँ। पानी की तुलना में कुछ भी अधिक नरम या लचीला नहीं है। फिर भी कोई पानी को रोक नहीं सकता। वो जो अधिक भरोसा नहीं करता, उस पर भी भरोसा नहीं किया जाएगा। वो जो जानता है बोलता नहीं। वो जो बोलता है जानता नहीं। महान कारे छोटे-छोटे कारियों से ही बने होते हैं। जब कोई राष्ट संघर्ष से भर जाता है तो देशभक्त पनपते हैं। अगर आप दिशा नहीं बदलते, तो शायद आप वहीं पहुच जाएंगे जहां आप बढ़ रहे हैं। मेरे पास सिखाने के लिए सिर्फ तीन बाते हैं। सादगी, धैर, दया, ये तीनों आपका सबसे बड़ा खजाना हैं। आपका सबस्टेalten आपका घ्का सबस्टें पास सबस्टें झाल